ठीक ना। देखिए, जलवाष्प का संघनन यानी कि Condensation of water vapour. तो जलवाष्प का संघनन क्यों होता है, किस लिए होता है, ये सारा कुछ हम लोग समझेंगे। सबसे पहले डायरेक्टली हम लोग आते हैं क्रिसफील्ड महोदय पे, ठीक ना। तो क्रिसफील्ड महोदय ने बताया था, क्रिसफील्ड के अनुसार कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं, कुछ ऐसी प्रक्रियाएँ होती हैं जिन प्रक्रियाओं की वजह से वायु का शीतलन होता है और वायु के शीतलन होने की वजह से संघनन होता है। तो ऐसी प्रक्रियाएँ कौन-कौन सी हैं समझिए। तो पहला जो है कि रुद्धोष्म प्रक्रिया, इससे पहले भी रुद्धोष्म प्रक्रिया हम बता चुके हैं, एडियाबेटिक प्रोसेसेस, और दूसरा होता है अरुद्धोष्म प्रक्रिया, ठीक ना, यानी कि नॉन एडियाबेटिक प्रोसेसेस। अभी एक स्टूडेंट पूछ रहा था कि सर यूट्यूब से पढ़ना ज़रूरी है या फिर सब्सक्रिप्शन लेना ज़रूरी है, मतलब यूट्यूब से काम चल जाएगा कि सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो एक्चुअली होता ही है कि यूट्यूब पर आपको सारे टॉपिक्स मिल जाते हैं, है ना। कुछ किसी और ने पढ़ाया होता है, कुछ किसी और ने पढ़ाया होता है और कुछ किसी और ने पढ़ाया होता है, लेकिन सारे के सारे टॉपिक्स आपको क्या होते हैं, यूट्यूब पे मिल जाएंगे। कुछ जैसे अब जो एजुकेटर्स हैं, कुछ टीचर्स हैं, वो क्या करते हैं कि जैसे एक दो टॉपिक पढ़ा करके और बाकी टॉपिक्स के लिए बोलेंगे कि आइए अब मेरे ऐप का सब्सक्रिप्शन लीजिए, है ना। तो अब उतना टॉपिक पढ़ के अगला पढ़ने के लिए फिर आप जाएंगे, ऐप का सब्सक्रिप्शन लेंगे वहाँ पे, है ना, दस हज़ार, बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, ऐसे पैसे आप कम से कम खर्च करेंगे। और आज आजकल तो क्या है, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो आ गया है, क्या बोलते हैं उसको, जैसे कि हज़ार रुपये में, दो हज़ार में, तीन हज़ार में, है ना, नौ सौ निन्यानवे में ऐसे ऐसे कोर्स जो है लॉन्च कर दिए गए हैं जिनका वास्तव में कोई मतलब नहीं होता। अब जब, जब आप पढ़ेंगे तो ऊपर ऊपर की चीज़ें ही उसमें पढ़ाई जाती हैं, है ना, इतना डिटेल में नहीं मिलेगा, बल्कि उससे ज़्यादा डिटेल तो यूट्यूब वाले पढ़ा देते हैं। क्लियर है? जैसे कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ वही देख लो, और कहीं पर भी किसी ऐप का जो सब्सक्रिप्शन होता है वहाँ से आप देख लीजिए, कंपेयर करिएगा, फिर आपको पता चलेगा। यहाँ तक कि एक रिपोर्टर ने जब अलख पांडे से पूछा, अलख पांडे कौन थे, पीडब्ल्यू के, तो जो जब रिपोर्टर ने पूछा कि अच्छा ये बताइए क्या सब्सक्रिप्शन लेना ज़रूरी है, तो अलख पांडे ने कहा कि ये एडटेक कंपनियों का जो एडटेक चल रहा है, मतलब कि एजुकेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित जितनी भी कंपनियां निकली हैं जो ऐप पर मतलब बच्चों को पढ़ा रही हैं, कहा कि उनका जो है ये डार्क साइड मैं बता रहा हूँ। अगर बच्चा पढ़ना चाहे तो केवल यूट्यूब से पढ़ के सिलेक्शन ले सकता है, कोई सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारे मटेरियल्स जो है यूट्यूब पर पड़े हुए हैं। ये बस एक मन में क्या है, हवा बना दिया गया है, ये मन में एक हवा बना दिया गया है कि आपको सब्सक्रिप्शन ले करके पढ़ेंगे तो सिलेक्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा, जल्दी होगा, ठीक ना। लेकिन अगर सीरियस पढ़ने वाला हो तो यूट्यूब से ही देख के सारी चीज़ें आराम से क्या कर सकता है, पढ़ सकता है। अब जैसे हम हैं, भूगोल की जितनी भी Geography की सारे सब्जेक्ट हैं, सारे टॉपिक्स हैं, वो पढ़ा ही रहे हैं, है ना। एक भी ऐसा टॉपिक नहीं है, ये मेरा कमिटमेंट है कि एक भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो मैं छोड़ूंगा, है ना। हर एक विषय, हर एक टॉपिक मैं पढ़ाऊँगा यहाँ पर, ठीक। किसी भी सब्सक्रिप्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब खोलिए, चैनल खोलिए, प्लेलिस्ट में सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। Physical geography, economic geography, population geography, climatology, oceanography, है ना, सारा कुछ ऐसे करके कंप्लीट करेंगे, पढ़ाएंगे। अब वो कहते हैं कि अब जैसे समझो, जैसे मैं Geography पढ़ा रहा हूँ, वैसे ही बहुत से जो स्ट्रगलर जो एजुकेटर्स हैं, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, उन्होंने भी अच्छी अच्छी नॉलेज दी हुई है यूट्यूब पे। आपको बस क्या करना है, उनको ढूंढ के पढ़ना। जैसे किसी को हिस्ट्री पढ़ना है तो हिस्ट्री भी किसी ने बड़ा बाकायदे पढ़ाया हुआ है, है ना। मैं भी पहले पढ़ा करता था। बहुत सी ऐसी वीडियोज़ हैं, बहुत से ऐसे चैनल हैं जो बेसिक लेवल पर बिल्कुल डिटेल में अच्छे से आपको पढ़ाते हैं, किसी सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन आजकल ना हवा बना दिया गया, माहौल एक बना दिया गया है कि आप ये करो वो करो, सब्सक्रिप्शन लो तभी आप सीख पाएंगे, ऐसे करके, है ना। बस मतलब लूटने का एक प्रोसेस बन गया और कुछ नहीं, है ना। तो उन सब चीज़ों से क्या करना है, बचना है, दूसरों को भी बचने की सलाह देनी है। अगर सीरियसली आपको स्टडी करनी है, आप यूट्यूब से आराम से नोट्स बनाते हुए उसको पढ़ सकते हैं, किसी भी सब्सक्रिप्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। क्लियर? आइए आगे देखते हैं। तो क्रिसफील्ड महोदय ने बताया कि देखिए जलवाष्प के संघनन होने के लिए कुछ प्रक्रियाएं संचालित होती हैं, ठीक ना। उन प्रक्रियाओं में रुद्धोष्म प्रक्रिया और अरुद्धोष्म प्रक्रिया है ना। पिछले क्लासेस में जाके देख लेना कि रुद्धोष्म प्रक्रिया क्या होती है। सीधे शब्दों में यहाँ बता देते हैं, रुद्धोष्म प्रक्रिया ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें वायुमंडल में वायु दाब कम होने, होने के कारण, वायुमंडल में वायु दाब कम होने के कारण क्या होता है, वायु का शीतलन हो जाता है, वायु ठंडी हो जाती है, जिसकी वजह से संघनन होता है। क्लियर है? या फिर अरुद्धोष्म प्रक्रिया, नॉन एडियाबेटिक प्रोसेसेस। अरुद्धोष्म प्रक्रिया मतलब ऐसी प्रक्रिया जो अरुद्धोष्म नॉन एडियाबेटिक है। इसका अर्थ क्या हुआ कि वायु दाब से इस प्रक्रिया से मतलब नहीं है। तो फिर क्या बात है भाई, फिर क्या चीज़ें चलती हैं, तो समझिए इसमें जो है कि विकिरण, क्लियर? विकिरण के द्वारा ऊष्मा का, ऊष्मा में कमी होती है और वायु शीतल हो जाती है। ठीक है, विकिरण द्वारा पूरा लिख देते हैं, ऊष्मा में कमी, विकिरण के द्वारा ऊष्मा में कमी। दूसरा, चालन के द्वारा, ठीक ना, द्वारा ऊष्मा में कमी, मतलब वायु के ऊष्मा में कमी। ठीक, तीसरा, संवहन द्वारा वायु की ऊष्मा में कमी। ये देखिए, दाब से इससे मतलब नहीं है, है ना, वायु के आरोहण और अवरोहण से भी मतलब नहीं है। वायु का अवरोहण होगा, आरोहण होगा, वायु दाब बढ़ेगा या घटेगा, ये सब प्रक्रिया रुद्धोष्म प्रक्रिया में आती हैं। लेकिन अरुद्धोष्म प्रक्रिया में विकिरण के द्वारा ऊष्मा में कमी हो जाती है, चालन के द्वारा ऊष्मा में कमी हो जाएगी, संवहन के द्वारा ऊष्मा में कमी होगी। क्लियर? इसके अलावा वायु के प्रवाह के कारण, है ना, जैसे वायु का क्षैतिज रूप से प्रवाह होता है, पवन चलती है, उसके द्वारा भी वायु का शीतलन हो जाता है। ये सारी प्रक्रियाएं किसमें आती हैं? और दोषों प्रक्रिया के अंतर्गत आती हैं। दूसरी चीज, कुछ हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई होते हैं, है ना, यानी कि जलग्राही नाभिक होते हैं। और जलग्राही नाभिक क्या करते हैं कि शीतलन के प्रमुख कारण बनते हैं। तो इन जलग्राही नाभिकों को देख लेते हैं। क्या चीज़? जलग्राही नाभिक, ठीक ना, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई। अब ये जलग्राही नाभिक क्या करते हैं? देखिए, किसी भी वायुमंडल में किसी भी वायु का संघनन होने के लिए यथेष्ट मात्रा में, यानी कि उचित मात्रा में जलग्राही नाभिकों का होना जरूरी है। अब समझिए ये जलग्राही नाभिक होते क्या हैं। ऐसे नाभिक, ऐसे अति सूक्ष्म कण जो वायुमंडल से क्या करते हैं, जलवाष्प का अवशोषण कर लेते हैं, उसको ग्रहण कर लेते हैं। ध्यान से समझिएगा, जैसे अगर ठंडा पानी फ्रिज का एक लोटे में डाल दीजिए तो लोटे के बाहर बाहर चारों तरफ क्या होता है, छोटे छोटे जल की बूंदें आके बैठ जाती हैं। तो वो कारण क्या होता है, उसका कारण क्या है? उसका कारण है जलग्राही नाभिक, ठीक ना। वायुमंडल के जल को, जलवाष्प को ग्रहण कर लेते हैं और आकर के जो शीतल जगह होती है वहाँ पे बैठ जाते हैं। अभी जो ओस देखिए गिर रही है, ओस गिरने का कारण क्या है? ओस के आसमान से ऊपर से गिरती है, ओस ऊपर से नहीं आती है, धरातल, धरातल के पास यानी कि धरातलीय वायुमंडल में ही जो जो चीज़ जो चीज़ हम देख रहे हैं वही ओस बन जाता है। अब बनता कैसे समझिए, रात के समय में जब ओस पढ़ाएंगे तो ये चीज़ और डिटेल में बताएंगे, समझिए। ये देखिए धरती है, क्या है ये? अर्थ है, ठीक। रात के समय में अर्थ क्या करता है, अपने अंदर से, ठीक ना, पार्थिव विकिरण को रिलीज करता है। जितना दिन में सोखा रहता है, जितना भी दिन में सोखा रहता है, रात्रि के समय क्या करता है, वो सारा विकिरण रिलीज करता है। कंडीशन ये है, एटमॉस्फेयर, मौसम आपका साफ होना चाहिए, मतलब आकाश स्वच्छ होना चाहिए और ठंडा होना चाहिए, और ठंडी लंबी रातें होनी चाहिए। ओस अभी पढ़ाएंगे तो बताएंगे, ओस के लिए ये कुछ कंडीशंस होती हैं। अब ये समझिए होता क्या है, जलग्राही नाभिक करते क्या हैं। ये अर्थ जब अपने अंदर से विकिरण को रिलीज करती है ना, तो इसके ऊपर मौजूद जितनी भी चीज़ें होती हैं वो अत्यंत ठंडी हो जाती हैं। भाई सब ना रिलीज करते हैं, कोई धरातल हो या कोई चीज़, सब रिलीज कर देते हैं, ठीक। तो ये अत्यंत क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है। तो जो जलग्राही नाभिक यहाँ पे होते हैं, ठीक ना, ये क्या करते हैं, वायुमंडल ये जब ठंडा होता है तो इसके ऊपर की जो जलवाष्प होती है वो भी ठंडी होती है, तो उसी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और धरती चूँकि ठंडी होती रहती है तो उसके ऊपर आके गिर जाते हैं, बैठ जाते हैं, तो हम कहते हैं कि ओस पड़ रही है। बात समझ में आ रहा है? पाला भी इसे पड़ता है। ओस और पाला दोनों के पड़ने की कंडीशन एक ही है, बताएंगे अभी आगे, फिलहाल इसको समझ लेते हैं। तो ये होते हैं जलग्राही नाभिक। अच्छा, कौन कौन से एलिमेंट होते हैं इसमें? तो पहला है समुद्री लवण। समुद्री लवण, समुद्री लवण का मतलब ये मत समझना कि समुद्री लवण आकाश में कैसे पाया जाएगा। समुद्री जल में जो लवण पाए जाते हैं उनके ही एलिमेंट हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड NaCl, ठीक, और मैग्नीशियम क्लोराइड MgCl। ये क्या है? जलग्राही नाभिक में आते हैं, न्यूक्लियाई हैं। इसके अलावा नाइट्रस ऑक्साइड, इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड, इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड। क्लियर? बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये क्या है? जलग्राही नाभिक हैं, ठीक। अब ये नाभिक आते कैसे हैं वायुमंडल में, समझिए इस चीज़ को।
ये जो नाभिक हैं ये चिमनियों से, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ये खतरनाक वाले होते हैं। आप कोयला जला रहे हैं, पेट्रोलियम जला रहे हैं, चिमनियों के धुआँ से, है ना, धुएँ में ही ये होते हैं और आके धुएँ के धुएँ से ही इनकी पूर्ति वायुमंडल में होती है। जैसे कोयला जल रहा है कहीं पे तो धुआँ के साथ ही जाके वायुमंडल में क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, मिल जाएंगे। एक चीज़ और बता देते हैं आपको, जैसे अम्ल वर्षा का नाम आपने सुना होगा ना, अम्ल वर्षा यानी कि एसिड रेन। अम्ल वर्षा क्या होती है? सल्फर डाइऑक्साइड जब वायुमंडल में अधिक मात्रा में हो जाता है, ठीक ना, समझिए, जब सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, नाइट्रस ऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो वायुमंडल के जलवाष्प से क्रिया करके, वायुमंडल की जलवाष्प से क्रिया करके ये क्या करते हैं, नाइट्रिक अम्ल बना लेते हैं, गंधकाम्ल बना लेते हैं, यानी कि तेजाब के रूप में हो जाते हैं, और जब बारिश होती है तो उसी के साथ बरस जाते हैं, तो हम कहते हैं एसिड रेन हो रहा है। कारण क्या है एसिड रेन होने का? सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड कहाँ से आता है? कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, ये सब जो खतरनाक पदार्थ हैं, खतरनाक जो गैसें हैं, ये सब आती हैं कहाँ से? चिमनियों से, ठीक है, गाड़ियों के धुएं से निकल करके क्या होती है, वायुमंडल में मिल जाती हैं, जो फैक्ट्रियाँ हैं, कल कारखाने हैं। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि एसिड रेन को नियंत्रित कैसे कर सकते हैं, एसिड रेन को कम कैसे कर सकते हैं, तो आंसर होगा कि एसिड रेन को जैसे हमें कम करना हो तो कोई फैक्ट्री है, कोई कल कारखाना हो, कोई चिमनी है, उसके ऊपर क्या करें, फिल्टर लगा दें, ताकि वो इन हानिकारक पदार्थों को, इन हानिकारक कणों को वायुमंडल में रिलीज न करे, फिल्टर करके रिलीज करें, है ना। इस तरीके से हम उसकी मदद से एसिड रेन हो रहा है, कहते हैं कि एसिड रेन के कारण ताजमहल का कलर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ताजमहल पीला पड़ रहा है। बात समझ में आ रही है? तो पता चला कि आ गई शाहजहाँ की आत्मा ना, तो फिर मार डालेगी सबको, कहेगी मोहब्बत में अपनी पत्नी के लिए हमने क्या बनवाया, ताजमहल बनवाया, ठीक है, और तुम लोग क्या कर रहे हो कि हानि हानिकारक पदार्थों को रिलीज करके हमारी जो है मोहब्बत की निशानी ख़त्म कर रहे हो, हैं? भड़कने तलवार वलवार लेके आ जाएंगे, बस दिक्कत हो जाएगी। इसलिए इसको नियंत्रित करना बहुत ज़रूरी है। क्लियर है? आगे देखते हैं, आइए। तो ये हो गया एसिड रेन, क्लियर। चलो तो यहाँ से अब हम आगे देखेंगे कि कुछ ऐसे जलवाष्प के संघनन होते हैं, जलवाष्प के संघनन होने के कारण कुछ प्रक्रियाएं होती हैं जिनको हम अलग-अलग नामों से जानते हैं, ठीक ना। वो अलग-अलग नामों से हम किस प्रकार जानते हैं, जैसे कि हम जानते हैं ओस यानी कि ड्यू, ठीक।
और क्या जानते हैं? तुषार, यानी कि पाला भी इसको कहते हैं, पाला या तुषार यानी कि फ्रॉस्ट। इन दोनों को समझ लेते हैं, फिर आगे समझेंगे कोहरा क्या होता है, धुंध क्या होता है, कुहासा क्या होता है, ठीक ना। इसको मिटा देते हैं। समझते हैं ओस को, ठीक ना। यहाँ से ओस की बात करेंगे, ड्यू की बात करेंगे। देखिए, जब धरातल के बिल्कुल समीप संघनन होता है, सबसे पहले ओस कहते किसको हैं? तो जलवाष्प की बिल्कुल छोटी छोटी बूंदें जब सफ़ेद मोती की तरह धरातल पर गिर जाती है पंखुड़ियों के रूप में, तो हम उसे सामान्यतः क्या कहते हैं? ओस कहते हैं। जब धरातल पर, धरातल के समीप, है ना, वायुमंडल का संघनन होता है, वायु का संघनन होता है, जिसके फलस्वरूप जलवाष्प की अति छोटी छोटी बूंदें, है ना, धरातल पर फैल जाती हैं नीचे, है ना, किस पे, वनस्पतियों पे, बाकी चीज़ों पर, तो हम कहते हैं कि तो हम उसे ओस कहते हैं। अब ओस का निर्माण कैसे होता है? ओस का निर्माण हिमांक से ऊपर होना चाहिए। ओस के निर्माण के लिए आवश्यक दशा है कि वायुमंडल का टेम्परेचर कम हो, तापमान कम हो, लेकिन हिमांक से ऊपर रहे, मतलब कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हो। संघनन किस पर संघनन होना चाहिए? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर संघनन होना चाहिए। संघनन हो, कंडेंसेशन हो, लेकिन जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर संघनन हो। क्लियर? तो उसे कहते हैं ओस। अब ओस के निर्माण की आवश्यक कुछ दशाएँ होती हैं, उन दशाओं को समझ लेते हैं। पहली दशा क्या है? शांत वायुमंडल होना चाहिए। हवा चलेगी तो ओस का निर्माण नहीं होगा। पहली आवश्यक दशा शांत वायुमंडल। दूसरी आवश्यक दशा हिमांक से ऊपर संघनन हो, यानी जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर संघनन होना चाहिए, तभी ओस बनेगी। तीसरा क्या है? लंबी और ठंडी रात हो। आप अच्छा ये बताइए, क्या गर्मी में ओस नहीं पड़ती है? अगर क्वेश्चन आए कि गर्मी में ओस न पड़ने का कारण बताइए, तो सबसे पहला कारण ये होगा कि गर्मियों की रातें छोटी होती हैं। दूसरा कारण होगा गर्मियों की रातें ठंडी नहीं होती हैं, इसलिए गर्मियों में ओस नहीं पड़ती। क्लियर? ओस पड़ने के लिए वायुमंडल शांत होना चाहिए, हिमांक से ऊपर संघनन हो, है ना, संघनन जो हो वो किससे ऊपर हो? जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर हो। और तीसरा क्या है? लंबी और ठंडी रातें, रातें लंबी होनी चाहिए ताकि वो पूरी प्रक्रिया विकिरण की, अभी हमने बताया ना कि धरातल से जो पार्थिव विकिरण होता है, ठंडी रात होगी तभी पूरा का, ऊपर का ऊपर का ये क्या होगा, तभी ठंडा होगा, सामान्य रूप से आप लोगों ने देखा होगा, ओस शाम को नहीं पड़ती है, रात में बारह बजे भी नहीं पड़ती है, भोर में चार बजे भी नहीं पड़ती है। जब आवश्यक रूप से जितनी आवश्यक दशा है वायुमंडल की, जब उतनी ठंडी हो जाएगी तो ओस अचानक से सुबह सुबह पाँच बजे, छः बजे, सात बजे भी घेर मतलब पड़ जाता है। ठीक, बात समझ आ रही है? इसी में बता देते हैं चीज़, कोहरा। कोहरा यानी कि फॉग। ओस जब भारी मात्रा में वायुमंडल में ही रहती है, धरती पर गिरी नहीं रहती है, तो हम उसे कहते हैं क्या? फॉग, कोहरा। क्लियर? कोहरे में विजिबिलिटी एक किलोमीटर से कम होती है। दृश्यता क्या चीज़? दृश्यता, विजिबिलिटी एक किलोमीटर से कम होती है। एक और समझ लीजिए टर्म है कुहासा। कुहासा यानी कि मिस्ट। कुहासा क्या होता है भाई? कुहासा, मिस्ट, इसमें जो होते हैं, इसमें जो जलवाष्प के कण होते हैं कुहासा में, वे जलवाष्प के कण कोहरे के कणों से बड़े होते हैं और यही कारण है कि इसमें विजिबिलिटी एक किलोमीटर से प्लस होती है, लेकिन दो किलोमीटर से कम होती है। मतलब दो किलोमीटर से ज़्यादा दूर आप कुहासे में नहीं देख पाएंगे, लेकिन एक किलोमीटर से ज़्यादा दूर आपको दिखाई देगा। उसको बोलते हैं क्या? कुहासा। कुहासे में कोहरे के अपेक्षा जो जलवाष्प के कण होते हैं वो कुछ बड़े होते हैं। और कोहरा जब ओस वायुमंडल में ही रहता है, धरती पर नहीं गिरा होता है और भारी मात्रा में रहता है, तो इसमें दृश्यता बिल्कुल कम होती है, उसे हम कोहरा फॉग कहते हैं। ध्यान दीजिए, जब कुहासे में, जब कुहासे में है ना, धूल और धुएं के कण मिल जाते हैं, जब कुहासे में धूल और धुएं के कण मिल जाते हैं तब इसे कहते हैं धुंध, स्मॉग। तब इसे धुंध कहते हैं या धुआंसा कहते हैं, धुआंसा, ठीक ना, या धुंध कहते हैं। धुंध या धुआंसा किसे कहते हैं? जब कोहरे या कुहासे दोनों में कह सकते हैं, जब कोहरे में या कुहासे में धूल और धुएं के कण मिल जाएं जा करके, तो वो होता है धुंध, उसको बोलते हैं धुंध यानी कि स्मॉग। दिल्ली में यही वायुमंडल का जो होता है बिल्कुल ख़राब कर देता है कंडीशन उसका, है ना। जो वायुमंडल की जो क्लिनिटी होती है, है ना, कहते हैं ना कि आ, हवा का लेवल ख़राब हो गया है, है ना, वायु ठीक नहीं है, तो उसको ये क्या कर देता है, ख़राब कर देता है धुंध, है ना। और अलग-अलग जगहों पर जो धुंध बनते हैं उनके वजह से इनके नाम भी पड़ जाते हैं। जैसे लंदन में जो धुंध हुआ करता था उसको लंदन स्मॉग बोलते हैं, है ना। तो ऐसे ऐसे करके चर्चा करेंगे उस पर बाद में। इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक। और चौथा इसमें क्या है, ओस बनने में स्वच्छ आकाश होना चाहिए, स्वच्छ आकाश, आकाश भी साफ होना चाहिए, बादल उदल नहीं होने चाहिए। क्लियर है? ठीक। अब इतनी चीज़ें समझने के बाद अब हम लोग समझेंगे तुषार यानी कि पाला, फ्रॉस्ट किसे कहते हैं। देखिए ध्यान दीजिए, ओस और तुषार बनने की कंडीशन सेम होती है, याद रखिएगा। पाला वो होता है जैसे ये पत्ती है, ठीक ना, ये पत्ती है, इस पे ओस की कोई बूंद गिरी, यहाँ पे ओस की कोई बूंद गिरी और ये जम गई, और ये जम गई, ये ओस है, ये पाला नहीं है। पाला में क्या होता है, जलवाष्प मतलब जो जल है वो द्रव में नहीं बदलेगा, सीधे किसमें बदल जाएगा, ठोस में, यानी कि ऊर्ध्वपातन की क्रिया होगी, सब्लिमेशन होगा, तो उसे कहेंगे तुषार या पाला। देखिए बनने की क्रिया सेम है, हमने क्या बताया, जब कंडेंसेशन होता है तो जो जलवाष्प होती है पत्ती पे आके बैठती है, तो जलवाष्प जब पत्ती पर आ करके बैठ रही है तो वो हम ओस कहते हैं, मतलब पानी के रूप में बैठेगी ना तो हम ओस कहेंगे। वो जम गई तो वो पाला नहीं होगा। पाला वो है जब जलवाष्प सीधे पत्ती से टच होते ही, मतलब जलवाष्प का जैसे ही जलवाष्प का संघनन हो, नीचे आते ही वो जम जाए, और फसलों को यही नुकसान करता है। तो हम कहते हैं कि फसलों को क्या मार दिया, पाला मार दिया, तो लोग फसलों में दवा वगैरह का छिड़काव करते हैं। तो उम्मीद है ओस, तुषार, पाला, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। क्लियर? तो इसके अगले क्लास में हम लोग बेहतरीन तरीके, हाँ इसी में एक और होता है बादल, मेघ। कंडेंसेशन की प्रक्रिया से ही, यानी कि संघनन की प्रक्रिया से ही, जब हिम के कण, जलवाष्प सब आपस में मिल जाते हैं भारी मात्रा में, है ना, धरातल पर जो वायुमंडल उपस्थित है कई परतों में, ऊपर से नीचे तक अलग-अलग। बादल ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक लेयर में होता है, नहीं, अलग-अलग विभिन्न ऊंचाई पर, अलग-अलग ऊंचाइयों पर मेघों का निर्माण होता है। ठीक, तो दो चीज़ें हैं यहाँ से, थोड़ा इसको डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे, कोहरा को और मेघों को। मेघों को, मेघों के प्रकार देखेंगे, उनसे बारिश किस तरीके से होती है और कोहरे किस तरीके से प्रभावित करते हैं, कैसे इनका विश्लेषण होता है, ये सारा कुछ हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे। क्लियर है? तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में हाँ कमेंट करके पूछिए कि कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई दिक्कत आ रही है, है ना। और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, उससे आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे सारे टॉपिक्स पर आप अलग-अलग क्विज कर सकते हैं। क्लियर है?